बीजेपी कॉंग्रेस का फिक्स मैच, बीजेपी के पक्ष में कॉंग्रेस के विधायक, बीजेपी के पास जेजेपी विधायकों की चाबी, अर्याना विधान सभा में सब बीजेपी के विधायक हर्याना राजनीती में तीखी बहस तो खूब होती है लेकिन क्या विपक्ष की बातों का असर हर्याना सरकार पर दिखाई देता है एक्षन तो खूब दिखाई देता है लेकिन क्या उसका कोई रियक्षन भी दिखाई देता है विपक्ष क्या सिर्फ दिखावे के लिए पॉलिटिकल एजेंडे सेट करता है? क्या हर्याना विधान सवा में मैच फिक्स होता है? ये कुछ ऐसे सवाल है जो हर्याना में बदलाव लाने का कोरा सपना देखने वाली खास नेताओं की आम आदमी पार्टी ने उठाए हैं हर्याना आम आदमी पार्टी के वरिष्टु पाध्यक्ष अनुराग धांडा ने बीजेपी की खूबा लोशना की तो वहीं कॉंग्रेस को भी लपेटे में ले लिया केंद्री स्तर पर अपने नेताओं के बचाओं में विपक्षी नेताओं का कुनबाई खटा करने वाले आम आदमी पार्टी के नेता राज्यस्तर पर इतर बात करते हैं हरियाना की राजनीती में आम आदमी पार्टी की आम लोगों में पैट बनाने के लिए बिना सिर पैर की बात कर रही है तो अनुराग धांडा भी खुद ही अंदर की वेबाग बात कर रहे हैं हरियाना में बीजेपी कॉंग्रेस को हाथ में हाथ डालते हुए मान कर अपनी जुबान से दोनों पार्टीयों के लिए तीके शब्द कहने वाले अनुराग धांडा ने तो यह तक कह दिया कि ये दोनों पार्टीयां बेशक अलग-अलग दिखें लेकिन अंदर से ये एक ही गोशित कर दिया विपक्ष की भूमिका को निवाने की नसीहत भी दे डाली अनुराग धांडा ने तो यह तक कह दिया कि बीजेपी विधान सबा में अपने ही विधायकों के साथ बैठी है जेजेपी के विधायकों की चाबी भी बीजेपी के पास है कौन किसके साथ है? कौन किसके खिलाफ है? ये तो आम लोग आम आदमी पार्टी से बहतर जानते हैं विपक्ष की जिम्मेदारी और सरकार की विकास में भागीदारी का हिसाब जनता के पास आही जाता है बदलाव के नाम पर सत्ता सुक पाने को बेताब आम आदमी वाली पार्टी के खास नेता पूरी मेहनत तो कर रहे हैं लेकिन मन गड़नत राजनीतिक कथाओं से क्या जनता केजरीवाल के मौजूदा हाल में भी भक्त बन पाएगी? 2024 का सारा साल हाल बता देगा बिरो रिपोर्ट एवन हर्याना चंडिगड